जय हिंद दोस्तों। तो जैसे कि आज जो है, आज का जो करंट अफेयर लेकर आए हैं, ये काफ़ी ही साइंटिफिक करंट अफेयर एक तरह से देखा जाए तो, क्योंकि जैसे कि आप हेडलाइन पढ़ ही पा रहे होंगे कि नासा ने मंगल ग्रह पर खोजा ऑक्सीजन। अब इस ऑक्सीजन के पीछे का राज क्या है, मंगल ग्रह पे कैसे हुआ और किस तरह से ऑक्सीजन के जो उपकरण थे वो मंगल ग्रह पे भेजे गए थे। शायद आपने सुना भी नहीं होगा कि मंगल ग्रह पे अभी कोई ऑक्सीजन बनाने के लिए भी उपकरण गया, तो किस तरह से गया, ये सारी चीज़ें हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। पहला कि नासा पे जो मंगल ग्रह सॉरी मंगल ग्रह पे जो नासा ने उपकरण भेजा था वो एग्जैक्टली टिफ़िन टिफ़िन बॉक्स सभी ने देखा ही होगा, उतने ही आकार, छोटे आकार का ये उपकरण था, ठीक है। और जिसका नाम जो है मॉन्ग मॉक्सी, इसका जो उपकरण का नाम रखा गया है मॉक्सी उपकरण रखा गया है। तो एग्जैक्टली अब इसका काम क्या है, इसने मंगल ग्रह पे जाने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन में चेंज करना शुरू कर दिया है। तो जो मंगल ग्रह पे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा थी उससे क्या है कि ऑक्सीजन को वो कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दिया। और ऑक्सीजन की क्या हुआ एग्जैक्टली कितनी मात्रा उत्पन्न कर पा रहा है या बना पा रहा है, तो उसके बारे में अगर हम देखें तो छोटे पेड़ के बराबर, ये अगर स्मॉल ट्री की हम बात करें तो उससे जो ऑक्सीजन बनता है उतना ही ऑक्सीजन ये छोटा सा उपकरण बना पाता है। तो अब एग्जैक्टली नासा ये चाहती है कि अब जो उपकरण भेजा जाए, जो भी मशीनरी भेजी जाएगी अब मंगल ग्रह पे, वो थोड़ी सी बड़े मशीनरी हो ताकि ऑक्सीजन की मात्रा भी उसी हिसाब से ज़्यादा उत्पन्न हो। और कल को अगर कोई वहाँ पे रहने के लिए जाता है, रहने मीन्स आपके कोई रिसर्च के लिए अगर वहाँ पे कोई साइंटिस्ट जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे एग्जैक्टली उनके लिए तो उतना तो ऑक्सीजन बन सके। तो इसलिए अब जो बनाया जा रहा है वो बड़े उपकरण की तैयारी की जा रही है कि भेजा जाए। अब अब बात ये आती है कि मंगल ग्रह पे जो मॉक्सी उपकरण था ये कब भेजा गया। आपने लास्ट ईयर के आ, में सुना होगा परसीवेरेंस रोवर मिशन, ठीक है, परसीवेरेंस रोवर मिशन की जो नाम आपने सुना होगा जो कि लास्ट ईयर में भेजा गया था, उसी में एक टिफ़िन के बॉक्स के आकार का ये मॉक्सी उपकरण भी भेजा गया था, ठीक है। अब उसी में जब भेजा गया तो जब वो वहाँ पे लैंड हुआ तो उसमें से मॉक्सी उपकरण को जो है अपना अपना काम करना शुरू कर दिया, उसने ऑक्सीजन का निर्माण किया। अब कल को कोई वहाँ पे जो है एस्ट्रोनॉम अगर अंतरिक्ष यात्री जाते हैं, ठीक है, तो एग्जैक्टली वो क्या करेंगे, उनके तो रहने के लिए उतनी ऑक्सीजन की मात्रा उत्पन्न हो जाएगी। साथ ही साथ अगर ऑक्सीजन बचता है तो उसका फ्यूल के रूप में भी प्रयोग किया जा सकता है। जी हाँ, ऑक्सीजन का प्रयोग जो है फ्यूल के रूप में भी किया जा सकता है, जो इनको वापस आने में भी हेल्प करेगा, ठीक है। तो आपको ये फैक्ट जान के या इस करंट अफेयर के बारे में जान के कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करें, और ऐसे ही नए करंट अफेयर को देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।